Good morning students, how are you? तो बच्चों शुरू करते हैं आज कुछ नया सीखना। Let's learn. बच्चों सबसे पहले आप अपने काम के ऊपर लिखेंगे आज की डेट जो कि है सेवन टेन यानी कि October 2020, class and section, worksheet number 81, KG से सेकंड क्लास के लिए स्टूडेंट्स नेम, टीचर का नाम, फन विद लेटर्स। तो देखते हैं आज हमें इन लेटर्स यानी कि अल्फ़ाबेट के साथ क्या मज़ेदार काम करना है। तो बच्चों सबसे पहले अल्फ़ाबेट्स जो हमने पिछली क्लास में पढ़े थे और उनकी पोएम भी गाई थी। तो आपको पता है इन अल्फ़ाबेट्स की कुछ खास बात होती है। इन अल्फ़ाबेट को स्मॉल और कैपिटल दो तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि ए को हम कैपिटल लेटर्स में भी लिख सकते हैं और स्मॉल में भी, इसी तरह बी को भी। इसी तरह हर अल्फ़ाबेट को कैपिटल और स्मॉल दोनों में लिख सकते हैं। तो बच्चों चलिए एक बार अल्फ़ाबेट का सॉन्ग गाते हैं। A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो बच्चों आप भी ये सॉन्ग गाइए और इन अल्फ़ाबेट्स को कैपिटल और स्मॉल दोनों में लिखिए। उसके बाद पहला प्रश्न है A, match the letters of alphabets with their pictures. आपको इन कैपिटल अल्फ़ाबेट को पहले स्मॉल अल्फ़ाबेट से मिलाना है, फिर उनकी पिक्चर्स से मिलाना है। सबसे पहले है D, capital D, small letters का डी ये रहा, और डी से कौन सी पिक्चर स्टार्ट हो रही है? डॉग। तो हम इसको इस तरह मिला देंगे इससे, डॉग से। उसके बाद है you, capital में स्मॉल में ये रहा, और इनमें से पिक्चर्स में है umbrella, U for umbrella. S capital and small, S for sun. K small letter में, उसके बाद kite. Z, Z small letter, Z for zebra. आप भी इस तरह इनको मैच करेंगे। उसके बाद finding words. Many words are hidden inside a word. For example butterfly. देखिए इस बटरफ्लाई वर्ड में कुछ वर्ड छुपे हुए हैं जो हमने निकाल के भी रखे हैं। B U T but, F L Y fly, ऐसे ही टी यू बी टब। तो इसी तरह आपको कैटरपिलर में से भी कुछ शब्द निकालने हैं जिनका कुछ मीनिंग होना चाहिए, यानी कि मतलब होना चाहिए। तो जैसे अगर हम देखें तो सी ए आर कार ले सकते हैं। इसी तरह अब अगर हम लें आर ए टी रैट। तो ये मैंने दो आपको इस कैटरपिलर में से ढूंढ के दिखा दिए हैं। आप भी कुछ और वर्ड्स ढूंढे, ये दो भी लिखिए अपनी कॉपी में और उसके अलावा एक्स्ट्रा यानी कि कुछ वर्ड्स अपने आप से भी ढूंढ के लिखिए। उसके बाद है बच्चों C, draw using letters. Take any letter and make a drawing using it. For example B is for bee. बच्चों देखिए बी, बी से ही होती है बी, बी यानी कि मधुमक्खी, जो बी से ही स्टार्ट होता है उसका नेम इंग्लिश में। तो उसी जब हमने बी अल्फ़ाबेट से मधुमक्खी ही बना दी, इसी तरह आपको भी उसी अल्फ़ाबेट से शुरू होने वाले शब्द को यूज़ करके, अल्फ़ाबेट को, लेटर को यूज़ करके चित्र बनाना है। जिस तरह देखो मैंने सी, सी फॉर कैट होता है और देखो सी का ही यूज़ करके कैट को बनाया है। इसी तरह डी फॉर होता है डॉग, डी का ही यूज़ करके डॉग को बनाया है, एंड में बना डॉग। तो आप भी पहले उसी अल्फ़ाबेट को लेंगे और उसी अल्फ़ाबेट से शुरू होने वाला कोई भी पिक्चर बनाएंगे। मैंने और भी चीज़ें बनाई हैं, जैसे फ़िश, एफ यूज़ किया, एफ फॉर फिश, तो एफ से ही ये देखो एंड में फ़िश बन गई। और माउस यानी कि चूहा, एम बनाया, फिर इसी तरह उसमें आगे किया तो माउस बन गया। उसके बाद penguin, P for penguin, P पहले ऐसे बनाया, फिर उसमें आगे ड्राइंग की तो पेंगुइन बन गया। इस तरह आर रैबिट यानी कि खरगोश, रैबिट में ये मैंने स्टेप्स में आगे किया तो ये बन गया है रैबिट, जो एक दीवार के पीछे पीछे से देख रहा है। तो आप भी इसी तरह उसी अल्फ़ाबेट को यूज़ करके उससे शुरू होने वाले कोई भी शब्द, एनिमल या कुछ भी बना सकते हैं। उसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है D, write the names of your family members in the in your copies. ये केजी कक्षा के बच्चे सिर्फ कॉपी में नाम ना लिख के उनको अपने मम्मी पापा या भाई बहन या आपके परिवार में जो भी है उनके नाम याद कर सकते हैं। मदर माँ का नाम, फादर पिता का नाम, ब्रदर भाई, सिस्टर बहन, ग्रैंडफादर दादाजी, ग्रैंडमदर दादी जी या नाना जी, नाना, नाना जी, नाना या फिर चाचा चाची या आपके घर में जो भी रहते हैं आपको उनका नाम लिखना है और ट्राई करना है ये नाम इंग्लिश में ही लिखें, आप हिंदी में भी लिख सकते हो और कोई भी समस्या आए नाम लिखने में आप अपनी अध्यापिका से ज़रूर पूछें। तो बच्चों उम्मीद है कि आपको आज का काम समझ आ गया होगा। स्टे हेल्दी बच्चों, टेक केयर।